Good morning students, YouTube channel India Old-Age में आपका स्वागत है, एक बार फिर हाजे नहे हम, एक नए टोपिक मोर्यत्रकाल के साथ, इस वीडियो में हम मोर्यत्रकाल के बारे में पढ़ेंगे, मोर्यत्रकाल के जो सासक हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, तो मोर्यत्रकाल का समय है 114 इससा पूरा से 319 इ आप देखिएगा होता क्या है कि 114 सी इस्सा पूर्वे में अंति मोर्य सम्राजे का अंध हो जाता है अब मोर्य सम्राजे के बारे में हमने पहले काफी कुछ पढ़ा सब के बारे में हमने पहले पढ़ा है और आप लोगों से एक भहुती महत्तों बात कहनी है कि यदि आप लोगों ने हमारे यूटूब चैनल इंडिया उल्डेज को सब्सक्राइब नहीं किया तो करें ताकि आपको इत्यास सम्मंदित कोई भी जानकरी हो चाहे कोई भी परीक प्रिक्षा उप्योगी चीजें हम आपको यहां पर बताएंगे तो देखें चलते हैं मोर्य उत्तरकाल में मोर्य समराजे की लड़कडाती हुई दिवार इससा पूर्वे 187 में डह गई और मोर्य समराजे के अंत के साथी भारती इतिहास की राजनतिक एकता कुछ समय के लिए खंडित हो जाती है अब हिंदु कुछ से लेकर करनाटे के वं बंगाल तक एक ही राजवन्स का अधिपत्य नहीं रहा देश के उत्तर पस्चिमी मार्गों से कई विदेशी आकरांतों ने आकर अनेक भागों में अपने अपने राज्य इस्तापिते कर लिये थे तो देखेगा मोर्य समराजी के एक जो महतोपण विश्यस था हमने बताई थी कि सबसे पहले राजनतिक एक तक में मोर्य वंस के सासको ने ही भारत को बांदा था अब वो क्या होता है कि 184 सा पूरा में जब समराट ब्रहु दरथ की हत्या हो जाती है तब ही से ही वो खतम हो जाती है वो कानी और विदेशी आकरांता आते हैं और वो अपने अपने राज्य स्तापित करते हैं अब देखेगा दक्सिड में स्थान ये सासक वन स्वतंतर हो उठे कुछ समय के लिए मध्यापर्देश का सिंधु गाटी एम गोदावरी छेतर से समन तूट गया और मगत के वैभव का स्थान साकल, विदिशा, पर्तिष्टान, आधी कई नगरों ने ले लिया था तो मगत महाजनपद के बारे में भी हमने काफी कुछ आपको पढ़ाया है प्लेलिस्ट में देखेगा और आप महां से मगत समराज ये मगत महाजनपद, मगत के जो सासक हुए हैं उन सभी के बारे में जानकरी प्राप्त करिएगा तो देखेगा सबसे पहले पढ़ते हैं सुंग वन्स ये 114 इसा पूरा से 35 इसा पूरा में था अंती मोर ये समराज ब्रेदर्द की हत्या करके उसके सिनपती पुष्य मुत्तर सुंग ने 114 इसा पूरा में सुंग राजवन्स की स्तापना की थी सुंगों की उत्पती के बारे में विद्वानों के अलग-अलग मत हैं सुंग वन्स के राजा अपने नाम के अंती में मित्तर शब्द का प्रियोग करते थे अतब कुछ विद्वान सुंगों को मित्तर अर्थात सूरिय का उपासक मानते हैं पुसे मित्र सुग ने 104 से इस्सा पूर्व से 151 इस्सा पूर्व तक राजे किया था। मौरिय समराठ असोक द्वारा बो धरम के 50 परशार के फर्शरूब हाज को प्राप्थ हुए हिंदू धरम का पुसे मित्र सुग ने पुन्रूथान किया। भरहुत इस्थूप का निर्मान पुसे मित्र सुंग ने करवाया था। सुंग काल में ही भागवत धरम का उदे और विकास हुआ तथा वासु देव विष्णू की उपासना प्रारम हुई। सुंग वन्स के अंतिम सासक देव भूति की हत्या उसके मंत्री वासु देव ने 75 इस्था पूरव में करके कणवाय राजवन्स की निवे डाली। तो पुसे मित्र सुंग उसने तो सुंग राजवन्स की निव डाली। और कणवाय राजवन्स की निव कौन डालता है देव ठीक है जो सुग्वन्स का अंतिम सासक था उसकी देवुटि ने हत्या की प्सहरी aşटीस है उसका अंतिम सासक है देवुटि उसकी हत्या कर के उसका म перемת přijke कर राजवुटि की नीव डालता है तो सुंग वंस के अंतिम सासक देव भूति के हत्यागर के उसके ही मंत्री वास्तु देव ने 55 इस्सा पूरव में कण्वा राजवंस की नीव डाली तो सुंग वंस की नीव किस ने डाली उससे मित्र सुंग ने और आपके इसकी कण्वा वंस की नीव किस ने डाली वास्तु वासुदेव ने कब 55 इस्सा पूर्व में ऐसे क्यों बनते हैं ठीक है देखिएगा कन्फ्यूज मत हो येगा ये ऐसे ही ऐसा चेप्टर है ये इसमें भूल जाते हैं अप लोग तो बार-बार इनको याद करने की कोशिस करिएगा बार-बार वीडियो देखिएगा आप अब पढ़ते हैं कन्वा वंश जो पचेहतर इस्सा पूर्व से 30 इस्सा पूर्व तक हुआ वासुदेव परवर्तित राज्वंस के कूल चारश चास हुए वासुदेव इसने नो वर्स तक सासन किया उसके बाद उसका पुत्र बूमीमित्र उसके बाद उसका पुत्र नारायन और अंत में सूसर्मा जिसे सात्वार वन्स के परवर्तक सी मुख ने पच्चोत कर दिया था अब देखेगा इंडो ग्रीग अर्थाद हिंद यमन सासकों का इत्यास देखेगा इत्यास में बहुत ही महतोपन टोपिक है उत्तरपस्यम से पस्यमी वेज़ेशियों के आकरमन मोर योतर काल की सरवादिक महतोंपन गटना थी इन में सबसे पहले आकरमनकारी बेक्टरिया के ग्रीक अर्थाद यूनानी थे जिने यवन के नाम से जाना जाता है मोर्य तरकाल में भारतिय सीमा में सर्वा पर्थम परवेश करने का स्रेड डेमेट्रियस पर्थम को है उसने 183 इस्सा पूरव में पंजाब के कुछ हेत्रों को विजित कर साकल को अपनी राज़दानी बनाया था डेमेट्रियस पर्थम के बाद युक्रेटाइटस ने भारत के कुछ हेत्रों को विजित कर तक सीला को अपनी राज़दानी बनाया था मिनांडर जो 160 इस्सा पूरव से 120 इस्वा पूरव तक था मिनांडर शरवादिक परसिद यवन सास्तक था जिसने भारत में युनानी सत्ता को इस्थापित किया था हिंदी युनानियों ने सोने के सिख्केश चलाई थे समराजे के दो प्रांधे सेल्यूकस के उत्रादीकरी अंप्तियोकस पर्थम जो 281 से 271 इस्वा पूरुए था के काल तक ये दोनों परदेश सेलुकसीर समराजे के अंग बने रहे परन्तु अंतियोकस द्वित्ये जो 271 से 246 इस्वा पूरुए में था के सासन काल में 250 इस्वा पूरुए के लगबग पार्थिया तता बैक्ट्रिया के परदेश स्वातंतर हो गए पार्थिया के विद्रोह का नेता अर्सेक्स तता बैक्ट्रिया के विद्रोह का नेता डायडोटस था नो तो अन्तियोकस धुत्य और नहीं उसके उत्रादिकारिऊं सेल्यूकस धुतिय दरता सेल्यूकस तरीटिय में से कोई इतना अधिक सकति सा लिधा कि वे है इन विद्रोही परदेशों को अपने अधिकार में कर सके अंतियोकस त्रितिये जो 223-187 सापूरा में सासक रहा ने इन परदेशों को विद्रोही अधिन करने का प्रियास किया परन्तु अपने को एसम्मर्थ पाकर उसने इन दोनों प्रांतों की स्वाधिनता स्विकार कर ली बेक्टरिया के स्वातंतर युनानी समराजे का संस्तापक डायोडोटस था वह एक सक्तिसाली सासक था जिसने सोगडिया से मार जियाना तक के प्रदेश पर चिरकाल तक सासन किया डायोडोटस की मर्त्यू के बाद उसके अवेस को पुत्र की हत्या कर यूथी डेमस नामा के एक महत्रगांग्ची व्यक्तिने सत्ता हत्याली थी अब देखेगा सक्सा सकाते हैं ये भी भोती इंपोर्टेंट चेफ्टर है भारतिय स्रोत सकों को सीथियन नाम देते हैं यमन सासकों के बाद सक भारत में आये यमनों के बाद को नाते हैं भारत में सक आते हैं चीनी ले तथा ब्लूची स्तान में होकर सिंदु की गाठी में प्रवेश किया और उस प्रदेश पर अधिकार कर लिया। इसलिए सिंदु प्रदेश आगे चलकर सक्थ द्वीब के नाम से विख्यात हुआ। एक पांच साखाव में बाजित थे प्रथम काबूल में, दूतिय तक्सिला में, तूतिय मथूरा में, चतूरत साखा थी उनकी उज्यनी में, तदा पंचम साखा नासिक में थी, ठीक है? भारत में सक्सासक चत्रप कहलाते थे सक्सासको की दो साखाएं भारत में 30 महतोपुन थी तो भारत में जो सक्ते वो तो सीथियन कहलाते थे और सक्सासक थे वो चत्रप कहलाते थे इनकी दो महतोपुन भारत में साखाएं थी वो देखिएगा प्रथम उत्तर चत्रप जो तक्सिला वे मतुरा में थे द्वित्ये पस्सिमी चत्रप जो नासिके हम उजेनी छेतर में थे ठीक है उजेनी में कादर्मक वन्स सासकों का पर्तिष्टित राजवन्स था इसका सरवादिक पर्सिल सासक चत्रप रुद्रदामन था चत्रप रुद्र दामन ने 130 इसा पूरा से 150 इसा पूरा के मद्दे सासन किया था इस वन्स का अंतिम सासक रुद्र सिंग तुरित्य था इसे गुप्त समराट चंद्र गुप्त द्वित्य विक्रमादित्य ने प्रास्त कर पस्चिमी छत्रपों के राज्यों को अपने समराज्यों में विलीन कर लिया था इस प्रकार सकों की सत्ता का अंत हो गया था सक प्राचीन मद्दे एशिया में रहने वाली स्किती लोगों की एक जनजाति या जनजातियों का समुह था इनकी सही नसल की पहचान करना कठिन रहा है तोंकि प्राचीन भारतिय इरानी युनानी और चीनी श्रोथ इनका अलग-अलग वीवरन देते हैं फिर भी अधिकतर इत्यासकार मानते हैं कि सबी सक इसकिती थे लेकिन सबी सक इसकिती सक नहीं थे यानि सक इसकिती समुदाय के अंदर के कुछ हिसों का जाति नाम था अब देखेगा सकों के बारे में जानने के इत्यास के स्रोत ये भी बहुत ही important चेप्टर है सको की प्रारंबिक इत्यास की जानकारी के लिए हमें चीनी सुरोतों पर निर्भर रहना पड़ता है इनमें पान, कू, कृत, सी, एन, हान, सू, अर्थाद, पर्थम, हान, वन्स का इत्यास, तथा फान, ए, कृत, हाउ, हान, सू, अर्थाद, परवर्ती, हान, वन्स का इत्यास उलेखनिये हैं इनके अध्यान से यूची, हून तता पार्थियन जाती के साथ सकों के संगर्ष तता उनके प्रेसार का ज्यान होता है चिन्नी ग्रण तता लेखक सकों को सकों की सई अथवा सई वांग कहते हैं भारत में सासन करने वाले सक तता पल्लव सासकों का ज्यान हमें मुख्य रूप से उनके लेखों तता सीकों से होता है सकों के प्रमुख लेख इस प्रकार से हैं देखेगा राजवूल का मतूरा सीहं सीर से स्थम्ब लेख सोडास का मतूरा दान पत्र लेख नहपान कालीन नासिक के गुहा लेख नहपान कालीन जुनार का गुहा लेख उस्सावदान के नासिक गुहा लेख रुद्र दामन का अंधो अर्थात कच्छ की खाड़ी में का लेक, रुद्र दामन का गिरड़ार अर्थात जुना गड़ी है वो का लेक तो यह मतलब भी सकों के परमुख लेक है इनसे कई बार क्युतें पूछ लेते हैं ठीके साथवान राजों के लेखों से सकों के साथ उनके सम्मंदों का ज्यान होता है लेखों के अतिरिक्त पस्यमी तता उत्त्री पस्यमी भारत के बड़े भाग से सक राजों के बहु संख्यक सिक्के प्राप्त हुए हैं कनिस्क के लेखों से पता चलता है कि कुछ सक छत्रप तथा महा छत्रप उसके अधीनता में देश के कुछ बागों में सासन करते थे। रामायन तथा महाभारत जैसे भारतिय साहित्यों में यवन, पल्लव, अदिविदेशी जातियों के साथ सकों का उलेख होता है। कातियन एम पतंचली भी सकों से परीचित थे। मनुस्मर्ती में भी सकों का उलेख मिलता है। पुराणों में भी सक मूरंड यावन जातियों का उलेख मिलता है। कई अन्य भारतिय ग्रंथ जैसे गारगी सहित्यों, विशाखा दत क्रीट, देवी चंद्र, गुप्तम, बान क्रीट, हर्ष चरित, राज सेखर क्रीट, कावे मिमांसा में भी सकों का उलेख मिलता है। जैन ग्रंथों में सकों के विशे में विश्त्रित जानकरी मिलती है। और सकों के जो राजा है उनको छत्रप कहा गया है। अब देखे अगले जाती है विदेशों की वो है पार्थिय या फिर इनको पहलव भी कह सकते हैं। पस्यमोतर भारत में सकों के अधिपत्य के बाद पार्थियाई लोगों का अधिपत्य हुआ पार्थियाई लोगों का मूर निवासस्तान इरान था भारतिय साहिते में इन्हें पल्लव कहा गया है पल्लव वंस का सरवादिक परसित सासक गोंदोर फार्निस था इस पल्लव सासक की राज़ाने तक्सिला थी गोंदो फार्णिस के सासनकाल में सेंट टोमस इसाई धरम का परचार करने के लिए भारत आया था पल्लव वंस का वास्टिव सेंस्तापक मिठेडेज प्रथम था पल्लवों का अंध सकोंने किया था पल्लवों तथा सकों का इत्यास एक दूसरे से अत्यदिक उल्जा हुआ है अन्तिते उसे अलग-अलग करना एक कठीन कारिय है पल्लव पार्थिया के निवासी थे पार्थिया बेक्ट्रिया के पस्सिम की और कैस्पियन सागर के दक्सिन पूरव में इस्तित शेलू कसी समराजे का सिमावर्ती प्रांत था तृतिय सत्ताब्दी इस्सा पूर्वा के मद्धे बैक्टरिया के साथ ही पार्थिया के यवन अच्छत्रप ने भी अपनी सतंतरता गोसित कर दी परन्तु सिग्रही पूर्व की ओर से आने वाले कुछ व्यक्तियों ने यवन सासक की हत्या कर दी तथा उन्होंने जिस समराजे की निव डाली वह पार्थिया नाम से विख्याते हुआ था पार्थियान वनसका सेंस्तापक कुन था? पार्थियान समराजे का वास्त्विक सेंस्तापक मित्रदात प्रतम जो 111 से 130 इसा पूरव में था पूरव में उसने जड्रोसिया हेरा तथा सिस्तान की विजे की थी उसके बाद फ्राद द्वित्ये तथा आर्थवान राजा हुए जो सकों के विरुद में मारे गए थे मित्रेदात द्वित्ये इस वनसका सबसे प्रतम पीशा सक था तो पार्थियान वनसका सबसे प्रतम पीशा सक था मित्रेदात द्वित्ये उसने सकों को प्रास्ट किया तथा सिस्तान और कांधार पर अधिकार कर लिया मित्रेदाध वित्ये के बाद पार्थियनों का सिस्तान, आरकोसिया, एरिया तथा काबूल गाठी में अधिकार बना रहा इन प्रदेशों से मिले हुए सीकों से अनेक राजों के नाम ग्यात होते हैं पहले वे पार्थियन नरेशों के गवर्णर थे परंतु बाद में स्वतंतर हो गए तथा इंडो युनानियों को परास्त कर उन्होंने भारत के कुछ बागों पर अधिकार भी कर लिया भारत पर आकर्मन करने वाले पार्थियन सर्दार सिस्तान तता आरकोसिया से आये थे उन्ही को भारतिये ग्रेंथों में पहलव कहा गया है पार्थियन राजों में परमुक राजा देखेगा कौन-कौन से थे वोनो नीज जिस समय सक्सासक मेउसकंधार में सासन कर रहा था वोनो नीज सिस्तान आरकोसिया तता एरिया का राजा था वह अपने सिकों पर महराजा दिराज की उपादी धरन करता था उसके कुछ सिके यवन नरेस यूकरेट आइडीज के सिकों के अनुकरन पर डाले गये हैं इस परकार के सिकों पर यूनानी तता खरोश्ती दोनों ही लीपियों में लेख प्राप्ते हुए हैं सिकों के प्रिष्ट भाग पर उसके भाई सपले होर तता भर्तिजे स्पलगडम के ना मिलते हैं ऐसा अगर लगता है कि ये दोनों उसके प्रांतिय सासके थे अगला सासर काता है पार्थियोंनों का स्पेलरिस वोनोनीज के बाद स्पेलिरस राजा हुआ उसके कुछ सीकों के मुख भाग पर युनानी लिपी में स्पेलिरस का नाम तथा प्रिष्ट भाग पर सक्नरेस एजेज का नाम खुदा है इसे प्रतीद होता है कि सक्नरेस उसकी दिनता में उपरा जाथ था इसे पता चलता है कि पार्थियोंनों का तक सिला पर अधिकारे था गौंडो फन्नीज यह पार्थियोंनों को सुर्वा अधिक सक्तिसा लिशा सकता इसके सासनकाल का एक अभिलेक तक्ते वाही जो पेशावर जिल्य में स्तिता प्राप्त हुआ है जिस पर 103 की तिथी दी गई है यदि इसे विक्रम समवत की तिथी सुविकार किया जाए तो ऐसा निसकर्ष निकलता है कि 103 माइनस 46 इस्वी में राजे ये कर रहा था ये तिथी उसके राजे काल के 26 वी वर्ष की है तो उसने 20 इस्वी अर्थात 46 में सासन कारिये प्रारम किया था गोंडो फनीज के सी के पंजाब, सिंद, कांधार, सिस्तान तता काबूल गाठी में पाए गये हैं इसे उसके सामराजे के विश्तरित होने की सूचना मिलती है ऐसा लगता है कि सकों को प्रास्ट कर उसने पंजाब तता सिंद पर अधिकार कर लिया था तकसिला उसकी राजदानी बनी थी ऐस परवर्मन जो पहले सकनरेस एजेस सेकिंड की अधिनता में छत्रप था अब गोंडो फन्नीज की दिनता स्विकार करने लगा इसाई नुसरूती में उसे संपून भारत का राजा कहा गया है जिसके सासनकाल में इसाई धरम का प्रचार सेंट टॉमस भारत आया था गोंडो फन्नीज के निर्बल उत्रादिकारी इसकाल के सिकों से दो राजाओं के नाम मिलते हैं अब्डिगेस तथा पकोरिस ये दोनों निर्बल सासते इसके बाद कुषणों ने भारत पर आकरमनी किया कुषणों ने पार्थियनों को प्रास्त कर यहां अपना सासन कायम कर लिया प्रन्तु ऐसा लगता है कि पस्सिमी भारत में द्वीते स्ताब्दी इस्वी तक पल्लमों की सत्ता किसी ने किसी रूप से बनी रही फिर आता है कुषण वन्स तो यह पहला वन्स आपका कतम हो रहा है अब आ रहा है कुषण वन्स देखेगा मोरिय समराजी के बाद जितने भी वीदेसी वन्स यहां पर आए हैं उन्स सभी को हम करमवाईज आपको यहां पर बता रहे हैं तो डंग से देख लीजिएगा कई बार पूस लेते हैं सकों के बाद को नया कुषण के बाद को नया मोरियों के बाद को नया तो आप अच्छे से इसको देखेगा ठीक है कुषान वन्स पल्लवों की बाद कुषानों का भारत में आगमन होता है अधिकान्स आदूनिक विद्वान कुषानों का पस्षिमी चीन में गोबी प्रदेस में रहने वाली यूची जाती से समध मानते हैं कुषानों का प्रथम परमुक सासक कुजूल कैड़ फिशस था जिसे कैड़ फिशस प्रथम भी कहा जाता है कुजूल कैड़ फिशस परथम के बाद उसका पुतर येन का ओचेन सिहांसन पर बैठा विम कैड़ फिशस अथ्वा कैड़ फिशस दूइतिये के नाम से विख् करेसवर कहागया है कैट फिस्जज द्वित्ये की मृत्यू के बाद द तक सासन किया कनिशक निस्क ने अपने सासनकाल मैं गांधहार कृषमीर शिंद एंपञ्जाब पर अपना दिपत्ते स्थाफिते किया थजो सक्सम्वत के नाम से विज़ाना जाता है कनिस्क ने बोध धरम को स्रंक्षन परदान किया था इसके समय में कस्मेर में कुंडन वन में वसू मित्र के देखस्ता में चतुर्थ बोध संगीति कायो जने हुआ था ठीक है बोध संगीतियों के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं कनिस्क ने अपने समराजे की प्रत्थम राजधानी पूरुस पूरर थात पैसावर को तथा द्वित्य राजधानी मथूरा को बनाया था कनिस्क के महयान धरम को राजधरम मानना था कनिस्क ने जो बोत की महायान साका थी उसको राजधरम मानना था ये भी हम हीन्यार महायान सब के बारे में पढ़ चुके हैं कनिस्क ने कासगर यारकंद खोतान आद्धी को विजित कर अपने समराजे का विस्तारे किया था कनिस्क के उत्रातिकारी हुविस्क जो 106 इस्विस से 138 इस्विस में सासक रहता है के समय में कुसान सत्ता का परमों के अंदरे पेशावर से हटकर मथूरा पहुँच गया था कनिस्क के कुल का जो अंतिम महान सासक वासुदेव था कुसान वंस के प्रारंबिक इत्यास की जानकरी के लिए हमें मुख्य तह चीनी स्रोतों पर निर्भर रहना पड़ता है चीनी गरंथों में पानकु क्रित सी एन हान सू तथा फान एक क्रित हाउ हान सू महत्तो पन स्रोत है पानकु के गरंथ से यूची जाती के हून सक तथा पार्थे राजों के सासंघर्ष का विवरण मिलता है इस विवरण के साथ ये ग्यात होता है कि यूची जाती का पांच कबिलों में विभक्त थी फान एक गरंथ हाउ हान सू से 25 इस्वी से लेकर 125 इस्वी तक यूची जाती के इथिहास का पता चलता है इन वीवरणों से पता चलता है कि यूची कबिला कुई सुआंग अर्थात कुसान सबसे सक्तिसाली था जिसके सरदार कुजुल कड़फिसेस ने ही सरवा पर्थम भारत में स्वान सीके पर्चलिते करवाये थे चीनी सरोतों तथा सिकों से कड़फिसेस राजों की विजयों तथा राजे विस्तार की सूचना भी मिलती है कनिसक तथा उनके उत्रादिकारियों का इत्यास में मुख्य रूप से तिबबती बोद गरंथों के चीनी अनुवाद तथा चीनी यात्रियों फायान एम हुएन सा रंग के विवरण से ज्यात करते हैं तिबबती सरोतों से पता चलता है कनिसक खोतान के राजा विजय कीर्थी का समकालीन था तथा उसी की साता से उसने साकेत पर विजय की थी संस्कृत बोद गरंथों श्री धरम पिटक निदान सुत्रे स्यूंक्त रतनी पिटक कलपना मं के चीनी भासा में हुए अनुआज से हम कनिसक की पूर्वी तथा उत्तरी भारतिये विजयों का ज्यान प्राप्त करते हैं कनिसक तथा उसके वनसजों की विजयों एम समराजे विस्थार का ज्यान हमें उनके बहुत संक्यक लेखों तथा सीक्कों से भी प्राप्त होता है कोसमबी, सारनात, मथूरा, सुई, विहार, जेदा, मनिक्याल, अधिस्तानों से कनिस्क की लेखे मिरते हैं उसके उत्रादीकारियों हुविस्क तता कनिस्क दुईत्य के लेक रमसे, मतूरा तता आरा जो अटक से प्राप्ते होते हैं उत्तर परदेश बिहार तता बंगाल के वीविन स्थानों से कनिस्क तता उसके वंसजों के सिख्के प्राप्त हुए हैं अबिलेकों तता सिकों के परशार से जहां एक और उनका समरज्य विस्तार सुचित होता है वहीं दूसरी और राज्य की आर्थिक समरदी तता धर्म के विशे में भी जानकरी मिलती है चिनी आत्री फायान तता वेन सांग के विवरोनों से भी कनिस्क के बारे में जानकर रिप्राप्त होती है इन सबी स्रोतों के अलवा तक्सिला जो पाकिस्तान में तथा बेगराम अफगानिस्तान में से की गई खुदाईयों से भी कुसान इत्यास के पुन्दर निर्मान के लिए उपयोगी समगरिया मिलती हैं तक्सिला की खुदाई 1915 हिस्वी में से जोन मार्सल द्वारा करवाई गई थी यहां से कुसान का लिन सीके तथा समारक मिलते हैं इनी के अधार पर ये निस्चित कंडे में साहायता मिल दी है कि कनिस्क कुल ने कड़फिसे स्कुल के बाद सासन किया था बेगराम में पहले हा करनिस्क कुल के इतियास संबन्दी जानकारी भी प्राप्ते होती है अब देखेगा अगला है कुसानों के बाद अगला जो वन्स था वह था आंदर साथवान वन्स की स्थापना सिमुक ने की थी 7 वन्स के सासकों को दक्सिना धी पति भी कहा जाता है तथा इनके द्वारा सासित पर्देशों को दक्षिना पत्थ कहा जाता था तो अंदर साथवान मंस की स्थापना कोन करता है सीमू करता है साथवान मंस के सासकों को दक्षिना धी पत्थ कहा जाता है और इनके द्वारा जो जीते गे या फिर जिन पर्देशों पर इनोंने सासन किया उन पर्देश को का जाता है दक्षिना पत्र्फेई साथ वानों का मूल निवास महराश्टर का पर tips ठान अर्थाई pace 30 अगर था जो 7500 सास्कों की राजद्धानी थी सीमुक के ऊपरान उसका भाई क्रिशन और क्रिशन के बाद उसका पुत्र साथ करनी परथम सस्थ हुआ साथवान वंस का तीसरा सस्क साथकर्णी प्रथम ही साथवान वंस की सक्ति एम सत्ता का मूल सैंस्ता पक माना जाता है उसने अपने सासन काल में अस्वमेग यग्य किया और समझत दक्सिनी भारत पर अपनी सारा बोम सत्ता इस्तापिते की उसने गोदावरी तड़ पर इस्तित पर्तिष्टा नगर को अपनी राजदानी बनाया था साथकर्णी प्रथम की मृत्यू के बाद सकों के आकरमणों के फलसरूप साथवानों की सक्ति में कमी होने लगती है और महरास्ट्र में सक्छत्रप वन्स का सासन प्रारंबे हुआ प्रन्तु साथवान वन्स के 23 विसास गोत्मी पुत्र साथकर्णी ने सक्छत्रप की सक्ति को नस्ट करके पुनह साथवान वन्स की सक्ति दक्सिन भारत में स्ताफिते की गोत्मी पुत्र साथकर्णी का समरज उत्तर में मालवा से लेकर दक्सिन में करना तक तक विस्तरी थे था गोत्मी पुत्र साथकर्णी के बाद उसका पुत्र वस्ष्टी पुत्र पुलूमावी सासक बना यग्यश्री साथकर्णी सात्वान वंस का अंतिम महान सासक था तो सात्वान वंस का अंतिम महान सासक कों था यग्यश्री साथकर्णी इस वंस के सभी सासक हिंदू धरम के कट्र अन्युए थे उनों वयद्धी के गियों समाज में वन्ना स्तरम व्यवस्ता को पर्तिस्थिते किया था तो देखेगा इस वीडियो में हमने मोर्यतर काल के जो सासक है उनके बारे में जानकारी प्राप्ति की तो ये सारी चीज़े हमने सिक्वेंस से आपको उसारे वन सिक्वेंस से बताए हैं तो देहान से देखेगा पढ़िएगा याद करिएगा आपका बहुत बहुत धन्यवाद